और अगर सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब कर लेना।
कितना इसको डैमेज पहुंचा है। हेलो दोस्तों, नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो अभी बज रहे हैं शाम के सात और हम आ गए हैं आज berlin के एक हिस्टोरिकल प्लेस पे। तो ये है Church जिसका नाम है कैसर विल्हेम Church और काफ़ी पुराना Church है ये। World War two के दौरान ये डैमेज हो गया था, तो इसका जो ऊपर का पार्ट है ना वो अभी भी जो है डैमेज दिखाई देता है। तो आपको दिखाएंगे इसे पूरा ये कैसा दिखता है। World War two के टाइम पे इस पे एयर बॉम्बिंग भी हुई थी और इसका जो ग्राउंड फ्लोर है उसको एक वॉर मेमोरियल में अब तब्दील कर दिया गया है। तो टिकट लेके अंदर भी जो है जा सकते हैं इसके और उसको देख सकते हैं। इसका आर्किटेक्चर कितना सुंदर है और ये इसका एंट्रेंस है। तो अभी तो शाम में बंद हो चुका है ये। कितना इसको डैमेज पहुंचा है आप देख सकते हो पिक्चर्स में, कैसे दीवार जो है वो टूट गई है पूरी। ये इसका ओपनिंग टाइम बताया गया है, Monday to Sunday twelve P M से छह पी एम तक रहता है और लास्ट एंट्री जो है इसकी होती है पाँच पैंतालीस पे शाम में।
इसी Church के सामने एक नया Church कंस्ट्रक्ट किया गया है, बट ये पुराने वाले Church को एज it is रखा गया है। यहाँ पर आकर के कुछ एक अजीब सी फीलिंग है। जो ये बीच में Church है, ये वॉर के दौरान इसको इतना नुकसान पहुँचा और इसके चारों तरफ अगर आप देखोगे तो एकदम मॉडर्न बिल्डिंग्स हैं, मॉल्स हैं, कैफ़े, बार सब आपको मिलेगा। आ, लेकिन कोई भी वॉर कितना ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है, ये इसका एक परफेक्ट एग्जाम्पल है और शायद इसलिए इसको एक मेमोरी के तौर पे एज it is छोड़ दिया गया है, कोई रेनोवेशन इसमें नहीं किया गया है। इस Church के ठीक पीछे आपको मर्सिडीज़ का लोगो नज़र आ रहा होगा, तो यहाँ पर मर्सिडीज़ का ऑफिस भी है। इस एरिया में काफ़ी ज़्यादा अभी क्राउड है और काफ़ी हैपनिंग सा माहौल होता है। आ, सभी लोग यहाँ पर बैठ के अपना आराम से चिल कर रहे हैं और लाइव परफॉर्मेंस भी यहाँ पे चलती रहती है।
यहाँ पे एक लाइव परफॉर्मेंस भी चल रही है।
अब शाम में यहाँ पे पूरा घूमने के बाद हम घर की ओर जा रहे हैं, तो काफ़ी अच्छा प्लेस था। और उसके बाद हम थोड़ी देर मॉल में भी चले गए थे और अब बस घर की ओर जा रहे हैं। कैसा लगा आपको आज का व्लॉग ज़रूर बताइएगा। छोटा सा व्लॉग था, मिनी व्लॉग।
कैसा लगा कैसा लगा आपको ऐसा ब्लॉग बताइए।
हम ऐसे ही देखने आ रहे थे तो हमने सोचा व्लॉग भी एक बना लिया जाए हिस्टोरिकल Church का।
और टेक केयर। और अगर सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब कर लेना। आज का ब्लॉग छोटा सा था, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye.
तो मिशी ने पूरी एंडिंग कर दी है। मिलते हैं आपसे नए व्लॉग में। बाय।